दोस्तों, आज की कहानी है बहू हमारे घर में टोका टाकी नहीं चलेगी। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। ये क्या सब्जी बनाई मम्मी जी, फिर वही मगोड़ी और आलू। बेटा बड़ों के लिए मगोड़ी और तुम बच्चों को मगोड़ी पसंद नहीं है, इसलिए आलू की सब्जी बना दी। मुझे ये सब्जियां पसंद नहीं है तो मैं तेरे लिए कुछ और बना दूं। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, पर मैं ये सब्जी खाकर बोर हो गई हूँ। ठीक है, शाम को तो तेरी पसंद की सब्जी बना लेना, कहकर नव्या की सास आभा जी ने बात वहीं ख़त्म कर दी। थोड़ी देर बाद मम्मी जी, काम वाली बाई कमला अभी तक नहीं आई, मुझे उसका आने का समय बिल्कुल पसंद है, जल्दी क्यों नहीं आ जाती है, और अगर नहीं आ सकती तो हम दूसरी बाई क्यों नहीं लगा लेते। नव्या, माना कमला थोड़ा देर से आती है, लेकिन हमें इसमें दिक्कत तो होती नहीं है, फिर काम भी इतना अच्छा करती है, कल को दूसरी बाई लगा भी ले, उसका काम पसंद नहीं आए तो क्या मतलब, और फिर कमला पैसे भी हिसाब से लेती है। नव्या ने एक बार फिर नाक मुंह चढ़ा दी। ये आए दिन का काम था, वह रोज ही अपने सास द्वारा प्रबंधित किए हुए घर में कुछ ना कुछ खोट निकालती रहती थी। कभी उसे सब्जियां पसंद नहीं आती तो कभी उसे रोटियां को बनाने वाला आटा पसंद नहीं आता, कभी उसे दिक्कत होती थी ये दूध भला गौशाला से क्यों मंगाया जा रहा है, तो कभी उसे लगता घर में कोई चौबीस घंटे का नौकर क्या नहीं रख लिया जाता। रसोई में उपयोग होने वाले तेल घी के कंपनियों के ब्रांड भी उसको नहीं समझ में आते थे। कभी कपड़े धोने में उपयोग में होने वाला वॉशिंग पाउडर भी उसको तकलीफ देह प्रतीत होता था। और भी पता नहीं क्या क्या। कहने को शादी को चार महीने हुए, लेकिन चार महीनों में नव्या खोज खोज कर घर में कमियां निकालने की कोशिश करती, जबकि इसी घर को आबाजी सालों से बहुत अच्छे ढंग से प्रभावित करे जा रही थी। एक दिन, ये क्या है मम्मी जी, फिर से पकोड़े, कितना तेल होता है इनमें। डाइनिंग टेबल पर बैठे बैठे नव्या अपनी थाली को देखकर वापस अपनी नाक मुंह बिगड़ने लगी। वहीं बैठे उसके पति ने उसे टोका, नव्या ये क्या तरीका है, तुम्हें नहीं खाना है तो तुम मत खाओ या फिर कम खा लो, इस तरह से चिल्लाना अच्छी बात नहीं है। मम्मी हमेशा से ये सब बनाती आई है, उनको टोकने का क्या मतलब है। प्लीज़ सुमित, तुम तो समझो, आजकल डॉक्टर भी ज़्यादा तेल खाने से मना करते हैं, आखिर हमें हमारी सेहत का ध्यान रखना ही चाहिए। मैंने ऐसा क्या बोल दिया कि तुम इस तरीके से मेरे पर गुस्सा करे। बेटे बहू को इस तरीके से लड़ता देख आभा जी घबरा गई और उसी समय बात संभालने के लिए बाहर आ गई, लेकिन वहीं बैठे उनके ससुर जी बीच में बोले, अरे सुमित क्यों डांट रहा है? नव्या को सही तो कर रही है, वह इतना तेल खाना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। वैसे भी आजकल की पीढ़ी बहुत समझदार होगी, वो अपने साथ साथ पूरे परिवार का ध्यान रखती है और हमारी नव्या तो है ही बहुत होशियार। आभा तो हमेशा ही पुराने तौर तरीकों से काम करती आई है। नव्या उसे कितनी बार सही तरीके और मैनेजमेंट से काम करना सिखाती है, पर उसको समझ ही कहाँ आता है। नव्या बेटा अब से काम करते कब कौन सी सब्जी बनेगी, कितनी बनेगी, घर में कौन से और कितने पकवान बनेंगे, कौन सी बाई आएगी, कब आएगी, काम में लिए जाएंगे, तेल घी कौन सी कंपनी का आएगा, दूध कहाँ से आएगा, आटा कौन सी चक्की से पिसवाया जाएगा, ये सब काम तुम संभालोगी। ऐसा नहीं है कि तुम्हें हम काम देकर हम जिम्मेदारियों से पीछे हो जाएंगे, हम तुम्हारे बताए हुए सारे काम समय से कर दिया करेंगे, लेकिन हम सबको अब तुम्हें मैनेज करना है। ये लो, ये महीने के उतने रुपये जितने मैं आभा को घर खर्च के लिए देता हूँ, तुम्हें भी इन्हीं रुपयों में घर अच्छे से अच्छे तरीके से चलाने, फिर भी तुम्हारी सहूलियत के लिए मैं दो हजार और बढ़ाकर रख देता हूँ। ससुर जी की बात सुनकर नव्या खुश हो गई। इतने महीनों से वह यही तो चाह रही थी, अपने आप को हर काम में नंबर वन और होशियार समझने वाली नव्या आज घर में अधिक कदर पाकर बहुत खुश हो रही थी। और धीरे धीरे नव्या ने घर के मिर्च मसाले, घी, तेल, दूध, बाई, उसका समय, उसको दिए जाने वाले पैसे और भी पता नहीं क्या क्या बदलाव शुरू कर दिया। आभा जी केवल रोटियां बनाती थी, सब्जी बनाने की जिम्मेदारी नव्या की थी। अब जब सब्जियां ये वो वो बनाती थी तो नमक मिर्ची कम ज़्यादा, सब्जी कम पड़ना, ज़्यादा बसाना, सारी जिम्मेदारी नव्या की थी। घर में किसको कब किया पकवान खाने, अब ये सब सुन नव्या को ही बोला जाता था। जिस तरीके से बात बात में आभा को टोका जाता था, अब सभी नव्या को टोकने लगे। अपने पसंद की बाई जो नव्या ने लगा ली, वो कभी छुट्टी कर लेती तो अब उसको फोन करके बुलाने की जिम्मेदारी उसकी। तीन साल एक साथ छुट्टियों के लिए वह गई तो उसकी जगह किसी और को बुलाने की जिम्मेदारी भी नव्या की थी। घर साफ है या गंदा, बाई के कितना और कब पीछे पड़ना है, ये सब भी नव्या को ही संभालना होता था। घी, तेल, वॉशिंग पाउडर भी नव्या ने बड़ी से बड़ी कंपनी के उत्पाद मंगाने शुरू कर दिए। अब इस तरीके से अपना स्नाप उत्पाद मंगाने से बाई को भी पुरानी बाई से बढ़कर रुपये देने में महीने के आखिर में बजट भी बिगड़ने लगा।
फिर इस बजट को नियंत्रित करने के लिए वह सुबह से रात तक घर वालों पर बिजली बनाने के लिए पीछे पड़ी रहती। खास तौर पर अपने पति सुमित के और किसी से तो ज़्यादा बोल नहीं सकती थी। अक्सर इसी चक्कर में उन दोनों के लिए लड़ाइयाँ भी होने लगी। नव्या, तुम पागल हो गई, किस तरीके से तुम मेरी एसी और पंखे चलाने पर भी पीछे पड़ी रहती हो। इंसान घर रहने के लिए लेता, तुम हो कि कभी ये लाइट क्यों जला रखी है, पंखा क्यों जला रखा है, ऐसी की क्या जरूरत है, ये बातें करती रहती हो। मुझसे ये सब नहीं होगा। हमारे घर में इतनी छोटी छोटी बातों के लिए टोका टाकी नहीं करी जाती है। हम लोग कौन सा बिजली खर्च करते रहते जो तुम इस तरीके से लेक्चर देती रहती हो। नव्या अपना सा मुँह लेकर रह गई। अब महीने के आखिर में उसे रुपये भी कम पड़ने लगे। वैसे भी घर में जो भी काम संभालता है कुछ भी गड़बड़ी के लिए आप उसे बोलेंगे। नव्या की हालत और खराब होने लगी। आखिर महीने के आखिर में उसने अपने ससुर जी से दो हजार मांगे। बेटा, मैंने तो तुम्हें पहले आभा को देने वाले पैसे में दो हजार बढ़ा कर दिए थे और दो हजार चाहिए। हाँ पापा जी, थोड़ा मुझसे मैसेज करने में कहीं ना कहीं कोई दिक्कत होगी। कोई बात नहीं बेटा, ये लो। ससुर जी ने तो बिना कुछ कहे नव्या को पैसे थमा दिए, लेकिन नव्या बहुत बुरा महसूस कर रही थी। इतने महीनों से वो अपनी सास को बहुत खुशी खुशी इन्हीं पैसों से घर संभालते देख रही थी। वह घर तो संभाल ही रही थी, साथ ही साथ उन पैसों में बचत करके घर की बाई की मदद या मंदिर का दान पुण्य भी कर आती थी। उस दिन नव्या बहुत परेशान हो रही थी। परेशानी में वह सब्जी बनाने लगी। जैसी नव्या ने टेबल पर बैठे सभी परिवारजनों को सब्जी परोसी, सभी के मुंह से एक साथ निकला, ये कैसी सब्जी बनाई, ना तो ये पकी है, साथ ही नमक भी इसमें दो बार डाल दिया। नव्या के लिए अब ये बर्दाश्त से बाहर था। वह गुस्से में सब पर चिल्ला पड़ी, आप लोगों को तो मेरे हर काम में नुक्स ही दिखाई देता है। हो जाती है कभी कभी खाना बनाने में गलतियाँ, क्या अपनी मानकर आप लोग मुझे माफ़ नहीं कर सकते। एक महीना हो गया मुझे घर संभालते संभालते, कितनी गलतियाँ निकाल दी आप लोगों ने मेरे कामों में। अब जो काम करेगा उससे तो गलतियाँ होगी ना। कहते कहते नव्या रोने लगी। तभी ससुर जी अपनी टेबल से उठे और नव्या के पास गए। यही तो हम समझाना चाह रहे हैं नव्या तुमको, जो घर संभालेगा उससे तो गलतियां भी होती हैं। ऐसे में हम सुबह शाम अगर उसके काम में मीन मेक निकालते रहेंगे तो फिर वह परेशानी होएगा। और कई बार तो हम बिना गलती के भी उसे जिम्मेदार ठहरा जाते हैं। जब तक हम किसी कार्य को करते नहीं, हम उसकी जिम्मेदारी समझते नहीं हैं, फिर हम ऐसे में सामने वाले पर हमेशा आराम से कमियां निकालना सीख जाते हैं।
कभी ये नहीं जानना चाहते हैं कि गलतियां तो सभी से होती है, साथ ही जो काम कर रहे उसके पास अपनी मजबूरियां होती है, कभी पैसे की, कभी समय की, कभी घर वालों की पसंद नापसंद की। नव्या, तुम अपने दिल पर हाथ रख कर बताओ, क्या इस एक महीने में मैंने तुम्हें कभी पैसे देने से मना किया? नहीं पापा जी। क्या इस एक महीने में हमने तुम्हें कभी भी बिना गलती के किसी बात पर टोका? नहीं पापा जी। क्या इस एक महीने में हम सब घर वालों ने कभी भी तुम्हारी मदद करने से तुम्हें मना किया हो कि नहीं? अब काम केवल तुम ही करना है। नहीं पापा जी। नव्या ने सर झुकाते हुए कहा, तो फिर बेटा जिस तरीके से आभा घर संभाल रही थी उसमें इतनी बड़ी कौन सी दिक्कत आ रही थी जो तुम उसको हर वक्त घर के कार्यों के लिए गलत जिम्मेदार ठहराती थी? मैं समझ गई हूँ, मुझे मम्मी जी की हर एक बात पर गलतियां नहीं निकालनी चाहिए थी। सालों से वह इस घर को बहुत कुशलतापूर्वक प्रबंधित करती आ रही है, लेकिन मैंने अपने अहंकार के चलते उनके हर कार्य में कमी निकाली। मम्मी जी, ये घर आपका है और मैं खुशी खुशी इस घर की जिम्मेदारी एक बार फिर से आपको संभालती हूँ। नव्या की आंखों में आंसू देख आभा जी भी परेशान हो गई। अरे नहीं नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं, ये घर मेरा नहीं हम सबका, घर के सभी सदस्यों से मिलकर घर परिवार बनता है। अगर कोई बात पसंद नहीं आए तो उसका इलाज मिलकर निकालेंगे। जहां मुझे बदलना है मैं भी अब मेरी बहू के लिए बदलूंगी। आखिर तुम ये सब हमारी भलाई के लिए तो कहती हो। ये सुनकर नव्या अपनी सास के गले लगी। नव्या को अपनी गलती समझ आ गई थी। एक बार फिर घर प्रबंधन की जिम्मेदारी अपनी सास को सौंपकर नव्या अपना पुराना प्यार और अपनापन पा चुकी थी। सुमित वहीं बैठा बैठा नव्या को देख मुस्कुरा रहा था और नव्या भी शर्म के मारे आंखें नीचे कर मुस्कुराने लगी।